दोस्तों, आज के इस वीडियो का ये पूरा कंप्लीट लुक है और इस hairstyle को कैसे बनाना है आइए हम सीखते हैं स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो सबसे पहले हमने सेंटर पार्ट निकाला हुआ था, उसके बाद से हम यहाँ पे zigzag कर रहे हैं टेल कोम की टेल से, जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमने टेल कोम की टेल से यहाँ पे zigzag सेक्शन निकाला है। तो जब भी आपको zigzag सेक्शन निकालना है तो आप सबसे पहले वहाँ पे सेंटर पार्टिंग कर लें। कोई भी सीधी सी लाइन जहाँ भी आपको ये zigzag सेक्शन बनाना है वहाँ पे आप सीधी लाइन खींच लें और उसके बाद से आप zigzag में अगर टेल कोम की टेल चलाएंगे तो ऑटोमेटिक ये आपकी zigzag सेक्शन बन जाएगी। उसके बाद से हमने ईयर टू ईयर पार्टिंग निकाला है। उसके बाद ईयर टू ईयर के पीछे हमने यहाँ पे सेक्शन निकाला और हम यहाँ पे कर रहे हैं बैक कॉम। बैक कॉम दोस्तों हम रूट पे करेंगे, लेंथ पे नहीं करना है क्योंकि हमें रूट पर वॉल्यूम चाहिए, इस वजह से हम यहाँ पे रूट पर बैक कॉम करेंगे। तो ऐसे अच्छे से बैक कॉम कर लेना है। एक और हमने सेक्शन निकाला और इसके अंदर भी रूट पे हमने बैक कॉम किया है। उसके बाद से एक और हमने इसके ठीक पीछे सेक्शन निकाला और इसके अंदर भी हम रूट पर ही बैक कॉम करेंगे। अच्छे से रूट पे बैक कॉम कर लेना है। एक और हमने सेक्शन निकाला है और इसके अंदर भी हम रूट पे ही बैक कॉम करेंगे। अच्छे से हमने बैक कॉम कर दिया है। उसके बाद से सेक्शन को रिवर्स करेंगे, दोबारा से बैक करेंगे सेक्शन को, अच्छे से कोम करेंगे। कोम दोस्तों लेंथ पे करना है, रूट पे नहीं करना अभी। और जब आप रूट पे कोम करने जाएंगे तो वहाँ पे आप 45 डिग्री का या 30 डिग्री का आप एंगल बना के कोम करेंगे, ताकि आपकी जो कोम की जो तीत है वो हेयर के अंदर फंसे नहीं, इस वजह से आप ऐसे कोम करेंगे। उसके बाद से हमने नीचे यहाँ पे पोनी बनाया हुआ है सारे बालों को लेके। उसके बाद से हमने बॉय पिन लगाया हुआ था और उसके बाद हम यहाँ पे स्टफिंग सेट कर रहे हैं पोनी के नीचे। पोनी हमारी ऊपर है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और नीचे हमने स्टफिंग को सेट कर दिया है जूड़ा पिन की हेल्प से। उसके बाद से हमने थोड़ा सा सेक्शन निकाला है स्टफिंग को हाइड करने के लिए, बैक कॉम किया है अच्छे से। लेंथ पे हमने, अब आप यहाँ पे गौर करना कि सबसे पहले जब हम पफ के लिए जो सेक्शन निकाला हुआ था वहाँ पे जहाँ हमने बैक कॉम किया था वहाँ पे हमने रूट पे किया था, बट ये वाले सेक्शन में हमने लेंथ पे हमने बैक कॉम किया था। उसके बाद बैक कॉम करने के बाद हमने स्प्रे किया था और सेक्शन को हमने फोल्ड करके स्टफिंग के ऊपर रखा है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और उसको अच्छे से यहाँ पे पिन करेंगे सेक्शन को स्टफिंग के ऊपर। यहाँ पे हमने सेक्शन को अच्छे से पिन कर दिया है। उसके बाद से जो ऊपर हमने सेक्शन को रेस्ट कराया हुआ था उसके अंदर हम स्टेप बाय स्टेप कर्ल करेंगे। और जो मैं कर्लिंग मशीन यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, ये 25 एम की कर्लिंग मशीन है, तो आप ये 25 एम की कर्लिंग मशीन से कर्ल करेंगे। अगर आपको मीडियम साइज़ की कर्ल चाहिए तो आप 25 एम की कर्लिंग मशीन से कर्ल करेंगे। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा टाइट कर्ल चाहिए, छोटे कर्ल चाहिए तो आप टेन एम एम से लेके नाइनटीन एम एम तक की कर्लिंग मशीन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बड़े कर्ल चाहिए तो आप उसके बाद से आप थर्टी प्लस नंबर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने अच्छे से कर्ल कर दिया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्टेप बाय स्टेप हमने छोटे छोटे सेक्शन लेके यहाँ पे कर्ल किया है। तो सारे जितने भी पीछे बाल थे हमारे पोनी में के जितने भी एक्स्ट्रा हेयर जो भी बचा हुआ था, हमने सारे बालों में कर्ल कर दिया है। और थोड़े से बालों को ही लेके हमने स्टफिंग को हाइड किया था। तो ये हमने सारे बालों में कर्ल कर दिया है। उसके बाद से हम फ्रंट में आते हैं तो जो जिगजैग सेक्शन बन रहा है, जो वी टाइप का जो शेप बन रहा है, उसमें से हम यहाँ पे सेक्शन लेंगे और स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे कर्ल करेंगे। सेम वही कर्लिंग मशीन में यूज़ कर रहा हूँ, ट्वेंटी फाइव एम की कर्लिंग मशीन यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं रोटेट करके कर्ल कर रहा हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अभी ये जो कर्ल मैं कर रहा हूँ वो इंटर्न कर्ल कर रहा हूँ, अंदर की तरफ कर्ल हो रहा है, पीछे की तरफ कर्ल हो रहा है। तो ऐसे आप कर्ल करेंगे। तो ये मैंने इंटर्न में कर्ल किया है, अंदर की तरफ कर्ल हुआ है ये सेक्शन। उसके बाद से इसके आगे हमने एक और सेक्शन निकाला, अच्छे से कोम किया। कोम करने के बाद इसके अंदर भी सेम टू सेम ऐसे ही कर्ल करेंगे। पीछे की तरफ हमने अंदर की तरफ कर्ल किया है। सेक्शन हमारा पीछे है और मशीन जो है हमारी पीछे की तरफ ही अंदर की तरफ टर्न हो रही है। तो ऐसे हम कर्ल करेंगे। अभी आगे का सेक्शन है, इसके अंदर भी हम कर्ल करेंगे। और अगर आपको फ्रंट में कर्ल चाहिए तो आप उसके लिए आप एक सेक्शन छोड़ सकते हैं, जैसे हमने सेक्शन छोड़ा हुआ है। अगर आपको कर्ल नहीं चाहिए फ्रंट में तो आप same to same as it is ऐसे ही कर्ल कर सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। सारे बालों को लेके आप कर्ल कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे तीन सेक्शन निकाल के यहाँ पे कर्ल किया है। उसके बाद सब दूसरी साइड आते हैं तो सेम टू सेम ऐसे ही कर्ल करेंगे। तो ये सेक्शन निकाल लिया है हमने, अच्छे से वही ट्वेंटी फाइव एम की कर्लिंग मशीन से कर्ल करेंगे और अंदर की तरफ कर्ल कर रहे हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं अंदर की तरफ हो रहा है हमारा कर्ल, पीछे पीछे की तरफ से मशीन घूम रही है हमारी। और दोस्तों हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप बेझिझक हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight three four seven. तो इसी नंबर पे व्हाट्सअप करके हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड पूछ सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमने सारे बालों में कर्ल कर दिया है। और उसके बाद हम अभी हमने एक पीछे का सेक्शन पकड़ा है, उसको हमने पीछे पिन किया है। फिर हमने ये आगे का सेक्शन पकड़ा है, हल्का सा ट्विस्ट किया है, पिन किया है। उसके बाद से लास्ट का जो सेक्शन था इसको भी हमने अच्छे से पिन कर दिया ट्विस्ट करके। अब दूसरी साइड आता है, दूसरी साइड भी सेम टू सेम ऐसे ही पीछे से सेक्शन पकड़ा है, इसको पिन किया है ट्विस्ट करके। उसके बाद उसके आगे का सेक्शन है, इसको भी हम ट्विस्ट करके हल्का सा पिन करेंगे। जूड़ा पिन की हेल्प से मैं इसको पिन कर रहा हूँ, तो आप भी जूड़ा पिन की हेल्प से पिन कर लेंगे।
और ये लास्ट का सेक्शन है, इसको भी हम पिन कर देंगे। फ्रंट में हमने कर्ल करने के लिए सेक्शन छोड़ा हुआ है, अगर आपको फ्रंट में कर्ल नहीं चाहिए तो आप सारे बालों को लेके कर्ल कर सकते हैं। तो ये हमने पिन कर दिया। पीछे का सेक्शन है, अब इसके अंदर हम ट्विस्ट करके और पुश करेंगे आगे की तरफ। हमने पुश किया है सेक्शन को और फिर उसके बाद हम पुल आउट करेंगे, जिससे कि ये मैसी बन जाएगा। और क्योंकि हम यहाँ पे messy bun बना रहे हैं तो मैसी जब भी आप hairstyle बनाने जाएंगे तो आप देखेंगे कि कर्ल करके काफ़ी ज़्यादा मैसी hairstyle बनते हैं, तो आप कर्ल करके ईजिली बना सकते हैं messy hair style. Messy hair style काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग है दोस्तों, और आपके पास ज़्यादातर आप नोटिस करेंगे आपके पास जो भी क्लाइंट आता है वो ज़्यादातर मैसी hairstyle मांगता है, क्योंकि मैसी hairstyle में एक बहुत ही अच्छा सा लुक आता है। और जो ये आप hairstyle देख रहे हैं, फ्रंट में हमने zig zag सेक्शन निकाला है, उसके बाद से साइड साइड में हमने दोनों तरफ से कर्ल किया है और पीछे हम यहाँ पे messy bun बना रहे हैं और ये लो bun बना रहे हैं। अगर आपको मीडियम में चाहिए तो आप मीडियम में bun रख के और आप सेम टू सेम ऐसी messy bun भी बना सकते हैं। और काफ़ी इजी टेक्निक है दोस्तों, जब आपका कर्ल हो जाता है बस उसको ट्विस्ट करना है, ट्विस्ट करके जस्ट उसको पुश करना है आगे की तरफ और पुश करने के बाद पुल आउट करना है। इस तरीके से आप messy bun बना सकते हैं। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके ही पूछ सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight three four seven. और दोस्तों हमारे दिल्ली, कोलकाता, बांग्लादेश में भी क्लासेस होती है। अगर आप दिल्ली से हैं, बांग्लादेश से हैं, कोलकाता से हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, क्लासेस करना चाहते हैं और उसकी डिटेल लेना चाहते हैं तो इसी नंबर पे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। तो इस तरीके से आप bun बनाएंगे स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती है, इस वजह से मैंने पार्ट को थोड़ा सा स्किप कर दिया है। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये जितने भी हेयर हैं इसको ट्विस्ट करके बस इसको पुश करना है, पुश करके पुल आउट करना है, जिसकी वजह से आपका एक मैसी सा लुक क्रिएट हो जाएगा। और जस्ट उसको जूड़ा पिन की हेल्प से आप इसको पिन कर लेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही करते जाना है, एक एक कर्ल को पकड़ना है, जस्ट उसको ट्विस्ट करना है, ट्विस्ट करने का पुश करना है आगे की तरफ, ऐसे पुश कर लेना है। पुश करने के बाद आप पुल आउट करेंगे और ये आपको मैसी सा वॉल्यूम के साथ आपको ये लुक मिलेगा। तो ये हमारा जो मैसी का hairstyle है इस तरीके से आप बना सकते हो और ये हमारा पूरा कंप्लीट होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। Thank you very much.